हेलो डियर फ्रेंड्स तो अपने आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ अपना जो मेरा फेवरेट Harmonica है तो उसके बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो जैसा कि आप सब देख पा रहे होंगे, मैं बात करने जा रहा हूँ सुजुकी के सॉन्ग स्टार मॉडल की। तो पर्सनली ये मेरा फेवरेट Harmonica है। हालाँकि मैंने अपने जितने भी मेरे पास Harmonica की कलेक्शन है, वो मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। सी एक्स ट्वेल्व के मॉडल्स हैं मेरे पास S C x sixty four है, डिस्कवरी है, टू सेवेंटी है, और उसके अलावा काफ़ी सारे डायटोनिक्स हैं मेरे पास। बट जब से Suzuki songstar मैंने प्ले करना स्टार्ट किया है तो बाकी के हारमोनिकाज को मैं बहुत ही कम प्ले करता हूँ। तो ये भी एक पर्सनल चॉइस है, हालाँकि मैं ये नहीं कह सकता कि सभी का ये फेवरेट ही होना चाहिए या फेवरेट ही होगा, बट मुझे पर्सनली ये Harmonica बजाना बहुत ही अच्छा और कंफर्टेबल लगता है। और दूसरा, पता नहीं क्यों मेरे माइंड में एक मतलब पीस ऑफ माइंड रहता है मेरे दिमाग में, जब भी मैं कभी कोई परफॉर्मेंस देने जाता हूँ तो बहुत ही मैं टेंशन फ्री होके इस Harmonica के ऊपर परफॉर्म करता हूँ। तो उसका एक रीज़न ये है कि ये जो Harmonica है इसमें विंड सेवर्स नहीं होते। तो आप लोग बोलेंगे कि विंड सेवर जो है उनका तो हमेशा एडवांटेज रहता है, बिल्कुल ठीक बात है। विंड सेवर या जो हमारे वॉल्व्स हैं, तो जैसा कि नाम से ही उनके क्लियर हो जाता है विंड सेवर, तो वो आपकी जो एयर की लीकेज है उसको कम करके आपका एफर्ट जो है उसको कम कर देते हैं, तो आपकी सांस नहीं फूलती। तो विंड सेवर्स के बारे में मैं अपने अगले किसी वीडियो में आपके साथ ज़रूर डिस्कस करूँगा। तो अभी आप देख सकते हैं मेरे पास तीन अलग-अलग सॉन्ग स्टार्स पड़े हैं, तो ये तीनों अलग-अलग स्केल्स के हैं। मेरे पास ए स्केल का सॉन्ग स्टार है, सी स्केल का है और ये सी शार्प स्केल का है। तो सी शार्प हालांकि अवेलेबल नहीं होता, बट लखनऊ से हमारे मित्र हैं योगेश तमता जी, तो उन्होंने ये स्पेशली एक स्लाइडर डिज़ाइन किया था। तो वो स्लाइडर जो है उसको आप सी या सी शार्प दोनों तरह से Harmonica में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं धन्यवादी हूँ तमता साहब का, जिन्होंने मुझे ये स्लाइडर दिया और उस वजह से इजीली ये मेरा Harmonica सी शार्प में कन्वर्ट हो गया। अदरवाइज़ आपको होल ड्रिल करना पड़ेगा स्लाइडर में। तो इसमें जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि इस Harmonica में विंड सेवर्स नहीं है, तो फिर भी इसमें जो एफर्ट है वो एक विंड सेवर वाले Harmonica जितना ही लगता है, उससे ज़्यादा नहीं लगता। तो हालांकि आप जो बाकी के मॉडल्स देखोगे जिनमें विंड सेवर नहीं होता, उसमें आप फील करोगे कि आपका थोड़ा सा एफर्ट ज़्यादा लग रहा है। इसमें मेन रीज़न एक तो ये है कि क्योंकि ये मेड इन जापान है सुजुकी, तो इसका जो माउथ पीस है और जो रीड्स की अलाइनमेंट है वो बहुत ही प्रिसाइज है। तो उस प्रिसीजन के कारण जो आप देख पा रहे हैं ये 24 होल Harmonica है बेसिकली, तो उस प्रिसीजन के कारण इसमें से जैसे आप देखें कि अभी आप देख पा रहे हैं कि एक होल में आपका एक रीड जो है वो आपको मिलेगा यहाँ पे। तो जब आप इसका स्लाइडर प्रेस कर देंगे तो वो वाली जो विंडो थी वो बंद हो जाएगी और ऊपर वाला रीड तो वो वाली विंडो खुल जाएगी। तो इसका मतलब क्या है कि एक होल में आपको दो अलग-अलग रीड्स मिल रहे हैं। इसी तरह से अगले होल में दो अलग-अलग रीड्स मिल रहे हैं आपको, नोट्स मिल रहे हैं। तो 12 होल में क्या होता है कि एक होल में आपको चार नोट्स मिलते हैं, दो ड्रॉ के लिए, draw, slider press and draw without pressing slider, और उसी तरह से दो ब्लो के लिए। तो वहाँ पे लीकेज की प्रॉब्लम जो है वो थोड़ी ज़्यादा हो सकती है, तो उस वजह से वहाँ पे विंड सेवर दिए होते हैं। तो इसमें वो प्रॉब्लम थोड़ी सी इस वजह से कम हो जाती है क्योंकि इसमें एक होल में जो दो आपको रीड्स दिए हैं तो एक रीड ऑलरेडी कवर हो गया, तो एक बार में एक रीड ही आपका यूज़ हो रहा है। हालांकि ये सेम डिज़ाइन जो है टॉवर का भी होता है, बट मैंने जैसे पहले बताया कि ये सुजुकी का मॉडल है, तो इसमें इतना प्रिसाइजली इसके माउथ पीस को बिठाया गया है कि लीकेज वाली जो प्रॉब्लम है एयर लीकेज की, वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। तो मुझे इसका बेनिफिट सिर्फ यही लगता है कि इसको आप रफ़ एंड टफ यूज़ कर सकते हैं। तो कभी भी इसको पॉकेट में डाल के आप सीधा स्टेज पे चले गए तो वहाँ पे आप जाके परफॉर्म कर सकते हैं बिना किसी टेंशन के, क्योंकि इसको ना तो आपने वार्म करना है इस Harmonica को ताकि इसके जो रीड्स हैं वो विंड सेवर्स के साथ स्टिक ना करें, तो उस टाइप की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सीधा जेब में डाल के आप इसको पॉकेट में डाल के कहीं भी ले जाके वहाँ पे परफॉर्म करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये एक रीज़न है। और दूसरा आ, मैं कह सकता हूँ कि क्योंकि ये 24 होल Harmonica है तो थोड़ी सी स्पेसिंग जो है नोट्स के बीच में वो 12 होल से थोड़ी सी ज़्यादा है, तो उस वजह से भी मैं थोड़ा इसको प्ले करने में कंफर्टेबल फील करता हूँ। तो ये एक रीज़न हो सकता है पर्सनली मेरे लिए कि मुझे ये Harmonica जो है ये पसंद है। तो बेसिकली ये 24 होल Harmonica है। 24 और 12 होल का मैं डिफरेंस अपने पिछले वीडियोस में आपसे शेयर कर चुका हूँ। तो अभी जहाँ तक मेरा ख्याल है अनफॉर्चुनेटली जो सी स्केल Harmonica है सॉन्ग स्टार का, वो शायद मार्केट में अवेलेबल नहीं है। तो ए स्केल का Harmonica इसका अवेलेबल है। तो वो भी मुझे आइडिया नहीं है कि इस समय ईज़िली मिलता है या नहीं मिलता। तो मेरे पास ये तीनों स्केल के हारमोनिकाज हैं और ए स्केल का जो मुझे एडवांटेज लगता है इसका, कि इसके जो लोअर नोट्स हैं as compare to twelve hole जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मेरे साथ जो हुआ तो लोअर नोट्स मुझे बजाने बहुत इजी लगते हैं सॉन्ग स्टार के। तो ट्वेल्व होल में जो लोअर नोट्स हैं, वो बजाना थोड़ा सा मुश्किल लगता है। उसमें जो सांस है, वो आपको बहुत धीरे से, जो एयर है, वो बहुत धीरे से आपको ब्लो या ड्रॉ करनी पड़ती है। अदरवाइज़ उसके जो रीड्स हैं, क्योंकि लोअर साइड पे क्या होता है, रीड्स की लेंथ जो है वो ज़्यादा होती है तो उस वजह से आप अगर उसको तेज़ ब्लो या ड्रॉ करोगे तो वो रीड जो है वो अपने स्लॉट के अंदर चौक हो जाता है, तो उसके अंदर वो फंस जाता है। तो ये एक रीज़न है कि आपको बहुत जेंटली ब्लो और ड्रॉ करना पड़ता है लोअर नोट्स पे। इसका जो लोअर नोट्स का रिस्पॉन्स है वो कंपैरेटिवली मुझे बेटर लगा, क्योंकि जो लोअर नोट्स हैं उनके विंड सेवर्स की भी लेंथ जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। तो वहाँ पे थोड़ा सा आपको मतलब प्रैक्टिस चाहिए लोअर नोट पे, बट कंपैरेटिवली सॉन्ग स्टार में लोअर नोट्स जो हैं वो इजीली बजते हैं, या मुझे ऐसा लगता है कि मेरे से लोअर नोट्स जो हैं वो इजीली बजते हैं as compare to twelve hole harmonica. तो ये कुछ एक एस्पेक्ट्स थे सॉन्ग स्टार के, क्योंकि मैं बाकी सभी जितने भी मेरे पास हारमोनिकाज हैं उस उन पे अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। तो मुझे कुछ लोगों ने कहा कि आप यूज़ तो सॉन्ग स्टार करते हैं और उसका अभी तक आपने कोई एक्सपीरियंस शेयर नहीं किया। तो ये एक रीज़न है कि मैं आपके साथ सॉन्ग स्टार का एक्सपीरियंस जो है वो शेयर कर रहा हूँ। तो बाकी पर्सनल चॉइस की बात है, मुझे पर्सनली ये Harmonica जो है मेरा पर्सनल फेवरेट है, बहुत अच्छा लगा। टोनल क्वालिटी भी मुझे ठीक लगी इसकी, कोई इतना नहीं है कि डिफरेंस है। तो मैं बजा के भी अपने किसी अगले एक वीडियो में जो सॉन्ग स्टार है इसकी टोनल क्वालिटी जो है वो बाकी ट्वेल्व होल Harmonica के साथ कंपेयर करूँगा। तो ये कुछ एक बातें थी सॉन्ग स्टार के बारे में जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता था। तो आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो सॉन्ग स्टार के बारे में पसंद आया होगा। तो ऐसे ही एक्सपीरियंसेस मैं अपने आपके साथ शेयर करता रहूँगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for now.